प्रिय छात्रों, आज का विषय हिंदी आचार्यों के द्वारा दी गई काव्य की परिभाषा। जैसा कि कल हमने देखा कि काव्य अथवा कविता की परिभाषा विभिन्न आचार्यों ने अपने अपने अनुसार देने की कोशिश की। उन सभी काव्य की परिभाषाओं में सीमितता, व्यापकता, कुछ कला पक्ष और कुछ भाव पक्ष के अनुरूप विचार व्यक्त किए गए। जैसा कि रसात्मकम वाक्यम वाक्यम और रमणीयार्थ शब्द प्रतिपादक काव्यम। इस प्रकार हम देखते हैं कि दो प्रमुख जो काव्य की परिभाषा है, एक तो आचार्य विश्वनाथ के रसात्मकम वाक्यम काव्यम का और दूसरा आचार्य पंडित राज जगन्नाथ का रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम। तो ये दो मौलिक परिभाषा के अतिरिक्त हिंदी आचार्यों में, खास करके रीतिकालीन आचार्यों ने संस्कृत काव्यशास्त्र के आधार पर अनेक काव्य लक्षण प्रस्तुत किए। अतः उनमें मौलिकता का अभाव भी नजर आया, क्योंकि वो रीतिकालीन काव्य लक्षण या संस्कृत काव्य शास्त्र के आधार पर अपना विचार व्यक्त करने लगे। जिन हिंदी समीक्षकों ने काव्य पर मौलिक ढंग से विचार किया, उनमें सर्वप्रथम और सर्वप्रमुख लगभग आचार्य रामचंद्र शुक्ल, महावीर प्रसाद द्विवेदी इत्यादि लोग आते हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के काव्य लक्षण की परिभाषा तो काव्य के संबंध में विचार निम्नवत है। इसे हूबहू अपने शब्दों में आप लोग याद करिएगा कि जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। देखिए, इसमें दो लाइन है। एक पहला कि आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा है, ठीक उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा है। रस दशा का तात्पर्य ही है अपने आप में आनंदित होना। हृदय की इसी मुक्ति साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है, उसे हम कविता कहते हैं। अर्थात हृदय की मुक्तावस्था से उनका अभिप्राय हृदय का अपने पराये की भावना से मुक्त हो जाना। स्पष्ट है, शुक्ल जी काव्य में रागात्मक तत्व, रसात्मकता को भी और भावात्मकता को भी प्रधानता देते हैं। वे चमत्कार पक्ष को काव्य लक्षण के अंतर्गत महत्व नहीं देते। इस परिभाषा में रस का आग्रह अधिक है, अलंकार, उक्ति वैचित्र आदि का समावेश इनमें नहीं हो सका है। अतः यह परिभाषा भी लगभग संकीर्ण सी हो गई और केवल रसवाद का पोषण करने लगी। इसीलिए एक अन्य जगह पर इस लेखक ने, आचार्य शुक्ल ने कहा था कि जो उक्ति हृदय में कोई भाव जागृत कर दे या उसे प्रस्तुत वस्तु या तथ्य की मार्मिक भाव में लीन कर दे, वह काव्य है। इस प्रकार और हम देखते हैं आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी की परिभाषा, किसी प्रभाव उत्पादक और मनोरंजक लेख, बात या वक्तव्य का नाम कविता है। इस अर्थ में कविता अत्यंत व्यापक हो जाती है। वह गद्य और पद्य दोनों ही रूपों को अपने में समाहित कर लेती हैं और उनमें दो गुण भी होने चाहिए, एक प्रभाव डालने की क्षमता और दूसरा आनंद प्रदान करने की शक्ति। तो इस प्रकार हमने देखा कि एक शुक्ल की परिभाषा को विद्वानों ने संकीर्ण दायरे में लिया और महावीर प्रसाद की परिभाषा को बहुत व्यापक और विस्तृत दायरे में लिया, क्योंकि महावीर प्रसाद द्विवेदी का कथन था प्रभाव उत्पादक और मनोरंजक लेख, बात या वक्तव्य। तो ये तो गद्य और पद्य दोनों हो सकता है, तो अतः इनकी व्यापकता अपने परिधि से बहुत बाहर चली गई। और दूसरा, जब आचार्य शुक्ल जी ने कहा कि जो उक्ति हृदय में कोई भाव जागृत करे या उसे प्रस्तुत वस्तु या तथ्य की मार्मिक भाव में लीन करे, वह काव्य है। तो इसका मतलब हुआ कि उनका कला पक्ष पूरी तरह से शून्य हो गई, कला पक्ष में स्थान रिक्त हो गया। अतः शुक्ल की परिभाषा संकीर्ण बन गई और आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी की परिभाषा अत्यंत व्यापक। इसी प्रकार कुछ पाश्चात्य समीक्षकों के द्वारा काव्य का भी लक्षण बतलाया गया और इनमें मैथ्यू आर्नल्ड हैं, कॉलरिज हैं, हडसन हैं। तो इसमें से दो परिभाषा प्रमुख रूप से माने जाते हैं। एक तो ये दोनों परिभाषा भले ही कला पक्ष की ओर ज़्यादातर ध्यान आकर्षित करते हैं। पहला है मैथ्यू अर्नाल्ड का। मैथ्यू आर्नल्ड जो कि पाश्चात्य काव्य शास्त्री विद्वान हैं, उन्होंने कहा था poetry at bottom is the criticism of life. Poetry at bottom is the criticism of life. कविता मूल रूप में जीवन की आलोचना है। इस परिभाषा में काव्य का लक्षण निर्दिष्ट ही नहीं होता, पर इतना अवश्य कहा जा सकता है कि कविता का जीवन से गहरा संबंध है। पाश्चात्य समीक्षकों ने कविता की परिभाषा जीवन के संदर्भ में देने की कोशिश की। कविता को जीवन की आलोचना कह करके यह बताने की कोशिश की कि संपूर्ण जीवन का आलोचना का मतलब सम्यक दृष्टि से देखना, आ प्लस लोचन, मतलब ऐसा होगा कि आपकी समीक्षा में अपने जीवन पद्धति को पूर्ण रूपेण जांच परख करने की क्षमता, कहाँ हम सही हैं, कहाँ हम गलत हैं, कहाँ तुलनात्मक रूप से सत्य हो सकते हैं, कहाँ पर असत्य हो सकते हैं। तो इस प्रकार किसी कविता को संपूर्ण जीवन से जोड़ करके देखने की व्यापकता मैथ्यू आर्नल्ड में है और भाव पक्ष और कला पक्ष सभी रूपों में, क्योंकि जीवन की जांच परख होनी है, आलोचना का मतलब सभी रूपों में, चाहे वो भाव पक्ष हो चाहे कला पक्ष हो, कोई भी पक्ष इतर होने से हम सम्यक दृष्टिकोण नहीं अपना सकते। अतः मैथ्यू आर्नल्ड की परिभाषा अपने आप में बहुत व्यापक है, बहुत विस्तारित है। इसी प्रकार दूसरा परिभाषा कॉलरिज का है और कॉलरिज जाने माने साहित्यकार हैं अंग्रे, अंग्रेजी साहित्य में। Poetry is the best word in the best order, poetry is the best word in the best order, अर्थात सर्वोत्तम व्यवस्था में सर्वोत्तम शब्द ही कविता है। अर्थात शब्दों को अच्छे क्रम में, अच्छे अनुक्रम में जमा करके व्यक्त करना कविता है। इस परिभाषा में काव्य के अभिव्यक्ति पक्ष अथवा कला पक्ष को ही प्रधानता दी गई। दोनों ही परिभाषाओं में हमने देखा कि काव्य की उचित और समुचित परिभाषा नहीं मिल पा रही। इसी प्रकार एक और विद्वान है हर्सन, उन्होंने कहा था poetry is the interpretation of the of life through imagination and emotion. देखिए, इमेजिनेशन एंड इमोशन अर्थात कविता कल्पना और संवेग के द्वारा जीवन की व्याख्या है। लगभग यह परिभाषा मैथ्यू अर्नाल्ड की परिभाषा से मिलता जुलता है। मैथ्यू आर्नल्ड की परिभाषा क्या था? Poetry at bottom is the is the criticism of life. और हर्सन की परिभाषा है poetry is the interpretation of life through imagination and emotion, अर्थात कविता कल्पना और संवेग के द्वारा जीवन की व्याख्या है। इस परिभाषा में हर्सन ने कविता का संबंध जीवन से जोड़ा है और कल्पना और संवेग को कविता का साधन माना है। हर्सन का यह मत भारतीय विद्वानों के मत से भी मेल खाता है। उपर्युक्त सभी परिभाषाओं के आधार पर हम अब इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि काव्य की सर्वमान्य परिभाषा दे पाना बहुत ही कठिन कार्य है, क्योंकि कविता प्रत्येक काल में अपना रूप, स्वरूप और दायरा बदलती रही है। विद्वान अपने अपने ढंग से काव्य की परिभाषा देते रहे हैं तथा परिभाषाओं के आधार पर आधुनिक काल की नई कविता भी खरी नहीं उतर पाती है। इसके लिए अपने युग के अनुसार काव्य की नई परिभाषा गढ़ने की भी आवश्यकता महसूस होती है। फिर भी काव्य के स्वरूप को स्पष्ट करने वाले निम्नलिखित सामान्य लक्षण दिए जा सकते हैं और इन लक्षणों में है मानवीय अनुभूति, भाषा द्वारा उसकी अभिव्यक्ति और अभिव्यक्ति में कलात्मकता। तीन चीज़ें हैं जो कविता के दायरे में आती हैं। पहला तो मानवीय अनुभूति, दूसरा भाषा द्वारा उसकी अभिव्यक्ति और तीसरा अभिव्यक्ति में कलात्मकता। इन लक्षणों के आधार पर हम कह सकते हैं कि मानवीय अनुभूतियों की भाषा के माध्यम से की गई रसात्मक एवं कलात्मक अभिव्यक्ति ही कविता है।
ओके, सभी छात्र छात्राएँ आज के इस टॉपिक को बार बार सुनने की कोशिश करें। यथासंभव आप किताबों का भी अध्ययन करें तो उसमें आपको विशेष सहायता मिलेगी। सादर धन्यवाद।